एवरीवन, आज का जो हमारा वीडियो है इसमें हम देखने वाले हैं कंफर्म डायलॉग बॉक्स कि हम कैसे कंफर्म डायलॉग बॉक्स बना सकते हैं। एंड मैं आपको बता देता हूँ, प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि कैसे हम मैसेज डायलॉग बॉक्स क्रिएट कर सकते हैं। एंड आज का वीडियो इसमें हम बात करेंगे अपना सेकंड ऑप्शन जो कि हमारा है कंफर्म डायलॉग बॉक्स। तो हम कंफर्म डायलॉग बॉक्स की बात करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ विंडो अडेप्टर के बारे में कि Windowadapter class जो होती है हमारी क्या करती है। So window adapter class in Swing is a convenience class. ये क्या है हमारी convenience class, और क्यों इसे convenience class कहते हैं वो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। And it provides empty default implementations for all methods of the window listener interface. यानी कि हमारे पास एक विंडो लिसनर इंटरफेस है और विंडो लिसनर इंटरफेस के आ, अंदर बहुत सारे क्या हैं मेथड्स हैं। तो ये जो हमारी क्लास है विंडो अडेप्टर, ये इम्प्लीमेंट करती है उन सारे के सारे मेथड्स को जो मेथड्स को जो कि विंडो लिसनर इंटरफेस के अंदर अवेलेबल हैं और उनकी एम्प्टी डिफ़ॉल्ट इम्प्लीमेंटेशन प्रोवाइड करा देती है। इसका फ़ायदा क्या होता है, देखिए, it is useful when we want to create a window listener but only need to override one or a few methods. Just suppose करिए आपको क्या है, कोई फंक्शनैलिटी चाहिए जो कि विंडो लिसनर इंटरफेस के अंदर है, बट अगर आप विंडो लिसनर इंटरफेस को इंप्लीमेंट करते हैं अपनी क्लास के अंदर, उस केस में क्या होगा, आपको विंडो लिसनर इंटरफेस के सारे ही मेथड्स को इंप्लीमेंट करना पड़ेगा अपनी क्लास में। बट आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, किसी एक मेथड को आपको यूज करना है विंडो लिसनर इंटरफेस का। बट करना क्या पड़ रहा है आपको, अगर आपको इंटरफेस और एब्स्ट्रैक्ट क्लास का जो कॉन्सेप्ट है अगर वो क्लियर है तो आप समझ जाएंगे कि आप जब भी इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करते हैं तो अगर आपको अपनी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना है तो उस केस में आपको इंटरफेस के सारे ही सारे सारे के सारे मेथड्स को क्या करना पड़ेगा, इंप्लीमेंट करना पड़ेगा अपनी क्लास के अंदर। तो ये बट हमें रिक्वायरमेंट है एक ही मेथड की, तो वो क्या करता है, तो वो जो चीज़ है यानी कि एक ही मेथड को हमें ओवरराइड करना है, तो हम वो किस तरीके से कर सकते हैं, वो फिर हम इस Windowadapter class की हेल्प से कर सकते हैं। क्योंकि जो हमारी Windowadapter class है convenience class है। convenience class क्यों है, क्योंकि ये विंडो लिसनर इंटरफेस के सारे के सारे मेथड्स को क्या करती है, इंप्लीमेंट करती है। कैसे, it provides empty default implementation. तो हम क्या करेंगे, Windowadapter class को एक्सटेंड कर लेंगे अपनी क्लास के अंदर और हमें जो भी मेथड रिक्वायर्ड होगा वो अपनी क्लास में क्या कर लेंगे, ओवरराइड कर लेंगे। तो इस तरीके से Windowadapter class क्या करती है, हमें हेल्प कर देती है, हमारे काम को ईजी बना देती है, इसीलिए इसे हम convenience class कहते हैं। So it is useful when we want to create a window listener but only need to override one or few methods. यानी कि Windowadapter class का हम कब यूज कब करते हैं, जबकि हमें क्या करना है, only need to override one or a few methods. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास है, काफ़ी हेल्पफुल और काफ़ी अच्छा फीचर है।
नेक्स्ट देखते हैं विंडो क्लोजिंग मेथड। अब विंडो क्लोजिंग मेथड क्या है, क्योंकि ये जो मेथड है जब हम अपना अभी प्रोग्राम क्रिएट करेंगे उस प्रोग्राम में जब हम कंफर्म डायलॉग बॉक्स क्रिएट करेंगे तो वहाँ पर आपको इस मेथड को यूज़ करना होगा, तो आपको कंफ्यूजन ना आए वहाँ पर, तो इसलिए मैं इसको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। Window closing method is part of the window listener interface. ये जो विंडो क्लोजिंग मेथड है ये पार्ट है किसका, विंडो लिसनर इंटरफेस का। So this method is called when the user attempts attempts to close a window. यानी कि ये जो मेथड है आपका विंडो क्लोजिंग मेथड है, ये कब कॉल होता है, जब यूज़र क्या करता है, विंडो को क्लोज करने का ट्राई करता है। जैसे ही यूज़र विंडो को क्लोज करेगा तो ऑटोमेटिक क्या होगा, ये मेथड चल जाएगा और एग्जीक्यूट हो जाएगा और आई कैन से कॉल हो जाएगा। So we can use it. अब हम इस मेथड का यूज़ कैसे कर सकते हैं, देखिए we can use it to perform specific actions और to provide confirmation before closing the window. यानी कि हम क्या कर सकते हैं, इस विंडो क्लोजिंग मेथड का यूज़ कर सकते हैं कोई स्पेसिफिक एक्शन परफॉर्म करने के लिए या फिर और to provide confirmation before closing the window. यानी कि जैसे ही हम विंडो क्लोज करते हैं, यानी यूज़र जैसे ही विंडो क्लोज करता है तो हम उस एक कंफर्म डायलॉग बॉक्स इसके सामने ले आएंगे और उससे पूछ लेंगे क्या वो सच में विंडो क्लोज करना चाहता है, बाय मिस्टेक उससे क्लोज बटन पर क्लिक हो गया है। ओके, तो <clears throat> कैसे काम करेगा मैं एक बार आपको प्रोग्राम के थ्रू दिखा देता हूँ ताकि आपको एकदम क्लियर हो जाए। बाकी थ्योरी पोर्शन आपको समझ में आ गया होगा। ओके, देखिए यहाँ पर चलते हैं। अभी मैं प्रोग्राम की बात नहीं कर रहा हूँ, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। मैं फिलहाल आपको बता देता हूँ कि ये जो हमारा कंफर्म डायलॉग बॉक्स है कैसे काम करता है। सी यहाँ पर मेरा एक जे फ्रेम है, तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा क्रॉस पर तो हमारे पास क्या आ गया, ये confirm dialog box. Are you sure, यानी कि क्या आप इसे क्लोज करना चाहते हैं। अगर मैं जैसे यस नो करूँगा तो क्लोज नहीं होगा। अगेन क्लिक किया, कैंसिल करूँगा तो नहीं हुआ। अगेन क्लिक करूँगा, जैसे मैं यस करूँगा तो क्या हो जाएगा, हमारा जो विंडो थी वो क्या हो गई, क्लोज हो गई। तो इस तरीके से हम कंफर्म डायलॉग बॉक्स का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर मैं जो प्रोग्राम का जो सेक्शन है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगा। मैं लॉन्ग वीडियोस बनाने बनाना प्रेफर नहीं करता हूँ। तो इस वीडियो में तो इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर एंड अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।